हेलोवीन नाइट की साथ ही इस मोवी का स्टार्ट होता है जहां पर सिटी की सारे लोग इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट कर रहे थे वही पर हमें तीन फ्रेंड्स दिखाये जाते हैं और वो भी हेलोवीन को सेलिब्रेट कर रहे हैं उन्हें पुराने जमाने की कपड़े पहन कर आने होते हैं इसकी इलावा ट्रेन में बहुत सी इंट्रस्टिंग किसम की गेम्स कहले जाती है और इस ट्रेन की सर्विसीज लाइक खाना पीना सफ रही होता था लेकिन इस ट्रेन का टिकेट काफी कॉस्टली था और सिरफ अमेर लोगी इसमें सफर किया करते और वो तेनों फ्रेंड्स भी इतनी रिच नहीं होते कि वो इस ट्रेन का टिकेट परचेस कर सकते इसलिए उनमें से दो फ्रेंड्स तो वहाँ से चले जाते हैं आफे कर्णक्टर और उन सबी पेसेंजर्स को ट्रेन की अंदर लेकर जाता है ट्रेन की अंदर सबी पेसेंजर्स का काफी अच्छी से वेलोकम किया जाता है उन पेसेंजर्स में एक चोटी लड़गी तीी जिसका नाम थप्रेंड नहीं आया थे और इस बार वो पंदरवी बार आ रहा था जिस पर Abigail उसे पुछती है कि आप इस ट्रेन में इतनी बार आई हैं तो क्या आप बोर नहीं होते हैं जिस पर वो कहता है कि बिल्कुल नहीं क्योंकि ट्रेन में हर बार कुछ मज़े का कुछ नया होता है तबी एक फोटोग्राफर वहां पर आकर उन सब की एक ग्रूप फोटो लेकर वहां से चला जाता है अब क्योंकि सारे के सारे पैसेंजर्स ट्रेन में आ चुके थे इसलिए कंड़क्टर ड्राइवर को सिगनल देता है कि वो ट्रेन चला दे इसके बार ट्रेन चल पड़ती है इसके बात अन लोगों को डिनर दिया जाता है और ड्रिंक दी जाती है लेकिन आवलीन को अपने टेबल पर एक कौकरॉच नजरा आता है लेकिन पलक जपकते ही वो कौकरॉच गाईब हوجाता है इसकी बात एवलीन प्लेट उठाती है और प्लेट के नीचे भी उसे बहुत सारे बग्स बहुत सारे कौकरोचिस नजर आते हैं और हैरत की बात तो ये होती है कि इस बार देखने पर फिर से वो कौकरोचिस गाइब हो जाते हैं सडन और तो और वो बग्स वो को क्रोची सिर्फ एवलीन को ही नजर आ रहे थे और कोई उसे नहीं देख पा रहा था तबी ट्रेन की लाइट्स फ्लीकर करने लगती है और अब वहाँ पर उस शो का होस्ट आता है और वो सबी पैसेंजर's के सामने अपने सारे ग्रूप मेंबर को इंट्रोड्यूस करवाता है और बस थोड़ी की देर तक वो लोग शो स्टार्ट करने वाले पोस्ट उन पैसेंजर से काफी अजीब तरह की बाते करने लगता है हिंच में वो कहता है कि हो सकता है कि यहां से कोई भी बच कर वापिस न जाए और अगर वो बच भी गए तो जैसे वो लोग यहां पर आए हैं वो वैसे नहीं जाएंगे वाप एबिगेल नौटिस करती है कि उसके हाथ से खून आ रहा है लेकिन एबीगेल जब अपना हाथ दुबारा देखती है तब वहाँ पर कोई कोण नहीं होता उसका हाथ ठीक हो गया एबीगेल विंडो से बाहर किसी एचिप जिसको नाटिस करती है ऐसा लग रहा था कि वहाँ पर कोई खतरना किसम का क्रियेचर है लेकिन वो उस पर ज्यादा देहान नहीं देती इसके बाद उस ग्रूप का शो स्टार्ट हो जाता है और अब शो का होस्ट अपना शो स्टार्ट करने वाला होता है और एक बार फिर से ट्रेन की लाइट्स फ्लीकर करने लगती है लेकिन इस बार ज्यादा देर के लिए लाइट चली जाती है लेकिन जैसे ही लाइट आती है तो हम देखते हैं कि वो होस्ट नीचे गिरा हुआ है उल्टा होकर और उसकी बैक साइट पर एक चाप को गुसा हुआ है कि मेंबर पैसेंजर्स को बता रही होते हैं कि हमारा होस्ट मर चुका है लेकिन सबी पैसेंजर्स इसे शो का हिस्सा समझते हुए इंज्वाई कर रहे थे लेकिन गरूब के बाकी मेंबर ये देखकर हैरान होते हैं क्यूंकि वो आदमे उनके गरूब का तो नहीं था और ना ही वो उसे जानते थे गरूब की एक फीमेल मेंबर सब को बताती है कि ये हमारे शो का हिस्सा नहीं है लेकिन इससे पहले कि वो आगे कुछ बोल पाती वो आदमी उसे पंच मार कर उसका मूँ बंद करवा देता और वो सब पैसेंजर्स को कहता है कि अपनी सारे किमती चीजें लाइक जूलरी एक बैक में डाल दे यहाँ पर सारे ग्रूप की मेंबर और पैसेंजर्स यह समझ चुके थी कि यह आदमी एक रोबर है जो ट्रेन को लूटने के लिए यहाँ पर आया है लिकिन कोई भी अपनी एकस्पेंसिव चीजें उसे देने के लिए तयार नहीं था और वो एक पैसेंजर के हाथ में गोली मार देता और वहाँ पर एक लड़की बैटी होती है उसे वो गन पॉइंट पर ले लेता लिकिन तब ही वहाँ पर एक लड़का उड़ता है और उसे ऐसा करने से मना कर देता है और इस लड़के का नाम होता है थॉमस जो कि अपने फ्रेंड्स के साथ वहाँ पर आया था और यहाँ पर हम यह जान पाते हैं कि थॉमस असल में उस रोबर का साथ ही है इसका मतलब यह है कि वो दुनों रोबरी करने के लिए इस ट्रेन में आये लेकिन थॉमस यह बात नहीं जानता था कि उसका पार्टनर किसी को शूट कर देगा इसलिए वो उस रोबर यानि अपने पार्टनर पर बंदोगतान देता लेकिन तब ही यहाँ पर एक और राज रिवेल होता है कि वो लड़की जिसे अभी कुछ दिर पहले गन पॉइंट किया हुआ था वो भी उस रोबर के साथ मिल लिए थी जो फीमेल रोबर थी और ही सारा किया धरा इस फीमेल रोबर का ही था सारा प्लैन इसका था इसलिए वो थॉमस से गन स्नैच कर लीती ताकि वो ट्रेन को रोख सके फिर वो फीमेल रोबर एक फीमेल पैसेंजर को कहती है कि अपनी सारे जूल्रे सारे कीमती चीज़े मुझे दे दो लेकिन वो फीमेल पैसेंजर ऐसा करने से इंकार कर देती है जिसकी वेज़ासे वो female rover उसे shoot कर देती फिर वो female rover सब passengers का सारा किमती समान ले लेती है और वो सब passengers डर जाते दूसरी दिरह वो rover drivers को गंदी खा कर train रोकने के लिए बोलता लेकिन वो driver ऐसा नहीं करते हैं उसकी बात नहीं मानते और समझधारी का मुझाहिरा करते हुए वो उस रोबर पर अटेक कर देते हैं जिसकी विज़े से उस रोबर का गला कर जाता है और वो मर जाता है लेकिन मरते मरते वो रोबर उन दोनों ड्राइवर्स पर शूट करके उन्हें मार डालता है और अब ट्रेन को चलाने वाले दोनों ड्राइवर्स भी मर चुके और अब बगएर किसी की चलाए ही बड़ी स्पीड से ट्रेन आगे बाढ़ रही थी कंड़क्टर सब को बता रहा होता है कि ट्रैक पर एक बहुत बड़ा मोड आने वाला है जिसकी लिए ट्रेन की स्पीड को कम करना होगा लेकिन ट्रेन तो बहुत स्पीड से चल रही है इसका मतलब यह है कि दोनों ड्राइवर्स मारे जा चुके इसका मतलब यह है कि जब वो मोड आएगा तो ट्रेन ड्रैक पर से उतर जाए जिसकी वजह से हम सब मारे जा सकते हैं और वो सब को ये भी solution बताता है कि अगर हम train की सबसे पीछे वाले डबे में चले जाए तो हम बच सकते लेकिन वो female rover ऐसा करने को तयार नहीं थी वो सब को कहती है कि कोई नहीं जाएगा यहां से सब अपनी अपनी जगा पर ही बैटे रहे लेकिन जैसे ही थो मसको मुका मिलता है वो उस female rover पर attack कर देता जिसकी वज़े से सब को वहां से निकलने का मुका मिल जाता इसलिए सब एक एक करके ट्रेन के पीछे वारे डबे में आ जाते हैं वो सब लोग ट्रेन को और एक दूसरे को काफी मस्भूती से पकड़ ले और तबी वो मोड आ जाता है और ट्रेन ट्रैक पर से उतर जाते हैं ट्रेन के जिस डबी में ये होते हैं वो सीधा जाकर पूल में गिरती हैं। इस एक्सिडेंट में कंड़क्टर के साथ कुछ और लोग भी मारे जाते हैं और कुछ इंजर्ड भी हो जाते हैं। और अब ट्रेन के उस डबी में पानी भरनी लगता है। एक पैसेंजर तो बुर में टक की बोलने की आवाज सुनाई देती हैं। फिर तोमस वहां से निकलने के लिए सेफ रास्ता डोड़ता है। लेकिन एक पैसेंजर को तोमस पर बहुत ज़्यादा घुसा आ रहा होता है। इसी वज़े से वो तोमस को मारने लगता है। क्योंकि वो भी तो एक रोबर जाएं। लेकिन वहां पर इतना ज्यादा अंदेरा होता है कि ठीक से वहां पर कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। फिर एक पैसेंजर डिसाइट करता है कि वो जाकर ये पता लगवाएगा कि आखिर किनारा है किस तरफ। इसलिए वो एक टॉर्च लेता है और पानी में होता है कि एक क्रियेचर उसे पानी में खेंचकर ले जाता है अंदर जाकर अबिग जल्सब को ये बात 5 के लिए पानी में जातीकि ग satisf है прямо आफिबर उसे जल्दे से पानी से बाहराने के लिए बूलती है लेकिन इससे पहले कि वो पानी से बाहर आपाती एक क्रियेचर आकर उस फीमेल ग्रूप मेंबर को अपने साथ पानी में ले जाने की कोशिश करता है किन किसी तरह वो फीमेल मेंबर खुद को अजाद करवा लेती है उस क्रीचर से और जल्दी से बाहिर आने की कोशिश करती है एवलिन उसके दोनों हाथ पकड़ लेती है एवलिन उसके दोनों हाथों से पकड़ कर उसे बाहिर निकालने की कोशिश कर रही है अब क्योंकि वो क्रियेचर काफी पावरफुल था इसलिए वो उस फीमिल मेंबर को अपनी तरफ खेंच लेता है जिससे एवलिन के हाथ में अब सिर्फ उस फीमिल मेंबर के हाथ ही रह जाते है जिब कि बाकी पूरी बॉड़ी वो क्रियेचर ले जा चुका था लेकिन ये लोग बुई मुसीबत में फ़स चुके थे क्योंकि वहाँ पर पानी भरता ही जा रहा है और थोड़ी दिर की बात ये लोग उसमें डूब कर मरने वाथ अब क्योंकि इनके पास और कोई आप्शन नहीं होता इसलिए ये पानी में कोच जाते हैं और किनारे की तरफ पढ़ने लगते हैं लेकिन थॉमस जोके उस पैसेंजर की हेल्प के लिए रुख जाता है जिसका पाउं वाहाँ पर फसा हुगी ये वो ही पैसेंजर था जोके पंदरवी वार वहाँ पर आया था देखते ही देखते हैं ट्रेन का वो पुला डबा पानी से भड जाता है और वो क्रियाचर एवलिन पर तुबारा से अटैक करता है लकिन इस Еभीगेल की केयीड़ेकर उसकी ہेल्प करती है और एवलिन को बचा लेती है तॉमस उस पेसिंजर को बचा लेता है जिसका पाउं फसा हुआ था और वो सब लोग बिल्कुल सेफ किनारे पर आ जाते हैं लेकिन उनकी आगे बढ़ने से पहले ही वो कर्येचर एक बार फिर से उन पर अटेक कर देता है उसे बचाने के लिए उस कर्येचर की आगे खुद आ जाते हैं लोग चले जाते हैं वो घर काफी पुराना और काफी गंदा था सर्वाइवल पैसेंजर को वहाँ पर खाने का एक बाक्स मिलता है और वो उस खाने को खाने लगता है पिर ये सब लोग अलग-अलग होकर उस घर को जैक करने लगते हैं और थोड़ी ही दिर बाद ये लोग फिर से इकठे हो जाते हैं और वो देखते हैं कि वहाँ पर वो पैसेंजर नहीं है जो खाना का रहा था और वहाँ पर सिर्फ उसका लाइटर पड़ा हुआ था वो क्रियेचर अब थोमस को भी पगड़ लेता है एबिगिल और एवलिन जाकर खुद को एक रूम में लॉक्ट कर लेती हैं जबकि वो क्रियेचर बाहर खड़ा हुआ उनका वेट कर रहा हुता है एबिगिल समझ चुकी थी कि वो भी इस क्रियेचर का शिकार बनने वाले हैं इसलिए वो खुद को उस क्रियेचर के हवाले कर दे उसके बाद एवलिन की जब आंके कुलती हैं तो सुबा हो जाती है वो क्रियेचर सिर्फ अंधेरे में ही आया करता था अब इससे पहले की दुबारा से रात हो जाए अंधेरा हो जाए और वो क्रियेचर फिर से आ जाए एवलिन बगार कोई देरे किये जंगल की तरफ भागने लगा जंगल से भागते भागते वो ट्रेन के ट्रैक पर पहुंच चुकी थी उस रेल्वे ट्रैक को फोलो करते करते वो उस रेल्वे स्टेशन पर आ जाते है जहां पर वो फर्स टाइम इस ट्रेन में बैठे लेकिन अब काफी रात भी हो चुकी थी स्टेशन पर काम करने वाली एक वर्कर एवलिन की हेल्प करती है और वो एवलिन को एक रूम मिले जाती है वो लड़की एवलिन से पुछती है कि तुम्हारे साथ क्या हुआ तुम्हारी ऐसी हालत किसने की जिस पर एवलिन बताती है कि हमारे ट्रेन का एक्सिडेंट हो गया था और बाद में एक रियेजर ने हम पर अटेक कर दिया एवलिन की ऐसे भाते सुनकर वो लड़की समझ जाती है कि लड़की सब्मे में है इसलिए ऐसा बोल रही है पिर वो वरकर अपने बागी साथियों को बुलाने के लिए वहां से चली جा और वो बता रही है कि मेरी साथ बहुत बुरा इंसिडेंट हुआ है करीचर वगेरा ये सुनकर वो सब लोग दुबारा से एवलिन के पास आ जाते हैं जो कि अभी तक दर्वाजा ही खोल रही है लेकिन एक दम से सब कुछ रिलेक्स हो जाता है लेकिन जब वो लड़की दर्वाजा खोलती है तो वहाँ पर एवलिन होती ही नहीं है क्योंकि वो गाइब हो चके यहाँ पर उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो लड़की कैसे गाइब हो गई क्योंकि यहाँ तो सारे दर्वाजे बंद थे लेकिन उनकी सिनियर को सारी बास समझ आ गई थी और वो उन्हें एक जगब पर लेकर जाता है और उन्हें एक ट्रेन एक्सिदेंट की बारे में बताता है कि आज से तकरीबं 96 साल पहले इसी रियल्बी स्टेशन पर एक ट्रेन जा रही थी जिसका एक्सिटेंट हो गया किसी मोड की वज़स जिसकी वज़से पूरी की पूरे ट्रेन पूल में जाकर गई गई और हैरत की बात तो यह है कि उन सब पैसेंजर्स की ड़र्ट बॉड़िस गाइब हो गई थी अपने आप से और तबी हम उस ग्रूप पिचर को भी देख पाते हैं जो कि उन सबी पैसेंजर्स की थी यनि जो कुछ हमने देखा वो रेसेंटली नहीं हुआ था बलकि 96 साल पहले का इंसिडेंट था अब क्योंकि एवलेन सर्वाइवर थी इसलिए उसकी सौल इधर उधर बटक इसके बाद ये लोग वहाँ से चले जाते हैं और तब हम अचानक से वहाँ पर उस ट्रेन के होस्ट को देख पाते हैं जो कि वहाँ पर शोस किया करता था और बस इसी के साथ ही ये मूवी यही पर एंड हो जाती है